जैसा कि सावन के सौंबार चल रहे हैं और आज सावन का सात्वा सौंबार है और आज के दिन नाग पंचमी भी है तो नाग पंचमी क्यों मनाई जाती है इस वीडियो में ये बताने वाले हैं तो नाग पंचमी इसलिए मनाई जाती है कि आप सभी जानते हैं देवताओं को प्रिये नाग हैं जैसा कि महादेव के गले में भी नाग देवता हैं और विश्नु भगवान जी भी शेश नाग पर विश्राम करते हैं तो नाग देपता देपता को अधिक प्रिये हैं और ब्रह्मा जी ने नाग देपता को नाग पंचमी वाले दिन पूजिनिया का वर्दान दिया है और धार्मिक ग्रंतों में हिंदू जो लोग हैं वो नाग देवता को बहुत अधिक मानते हैं और नाग देवता की पूजा करते हैं और 5 पंचमी वाले दिन हिंदु धर्म में जोत नाग देवताइं के चित्र बनाकर भी पूजा करते हैं और उन चित्रों को दूख पिला ते पाद जो नाग देवता आते हैं अगर उस दिन बहुत मिल जाएंगी आपको in and nath recipe लेकर जगा-jगा जाते हैं और उन नाग देटा को हर घर में हर लोग दूद पिलाते हैं अगर जैसे नाग देटा नहीं मिलते हैं तो वो पीपल पर भी दूद अर्पित कर देते हैं क्योंकि पीपल पर भी नाग देटा का वासा होता है तो जैसे कि आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि नाग पंचमी क्यों मनाई जाती है अगर आपको समझ आ गया है तो प्लीज कमेंट करें और बताएं हमारी ये वीडियो कैसी लगी और ऐसी वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहे धन्यवाद